डिस्ट्रिक्ट मथुरा में सुगम और सुरक्षित वोटिंग कराए जाने के विभिन्न प्रबंध किए गए हैं। लगभग 2219 पोलिंग बूथ्स डिस्ट्रिक्ट मथुरा में इस बार हैं, जो कि पाँच विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज माठ, छाता, बलदेव, गोवर्धन और मथुरा, इन पाँच विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज में पोलिंग होनी टेंथ फरवरी को प्रस्तावित है। पोलिंग के दिन और उससे पहले भी विभिन्न प्रकार के जो कोविड प्रोटोकॉल्स हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस के अनुरूप उसके अनुसार पोलिंग कराई जाएगी। मास्क, ग्लव्स, सैनिटाइजर्स इत्यादि का डिस्ट्रीब्यूशन न केवल हमारे पोलिंग कार्मिकों को रहेगा, बल्कि जो हमारे मतदान करने वाले जनपदवासी हैं उनको भी कोविड प्रोटोकॉल के से संबंधित जो जो उपकरण हैं, जो जो एसेसरीज हैं, वो दी जाएँगी ताकि कोविड संक्रमण से सभी का बचाव हो सके। इस बार नंबर ऑफ बूथ्स भी बढ़ाए गए हैं। पहले चुनावों में प्रत्येक बूथ पर लगभग 1500 वोटर्स अधिकतम रह सकते थे। अब की बार वो संख्या कम करके कोविड के पॉइंट ऑफ व्यू से 1250 कर दी गई है, ताकि हर बूथ पर कम संख्या में लोग हों और Covid protocol, Covid appropriate behaviour का हम अनुपालन करा सकें। डिस्ट्रिक्ट को सभी इन पाँच विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज को विभिन्न सेक्टर्स और जोन्स में डिवाइड किया है और सेक्टर और जोनल मजिस्ट्रेट्स पहले से ही ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि हमारे सभी बूथ्स पर जो अश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटीज़ हैं, जैसे रैंप, पीने का पानी, शौचालय, फर्नीचर, साफ सफाई, बिजली, ये सभी व्यवस्थाएँ अच्छी हों ताकि हमारे मतदाताओं को किसी भी प्रकार की मतदान के समय समस्या ना आए। पोलिंग के दिनांक को भी हमारे जो सेक्टर्स और जोनल मजिस्ट्रेट्स हैं वो लगातार चक्रमण करते रहेंगे, भ्रमण करते रहेंगे और ये सुनिश्चित करेंगे कि free and fair elections district Mathura में हो। इस बार इलेक्शन कमीशन का जो मोटो है वो है making elections inclusive, accessible and participative, यानी समावेशी, सुगम एवं सहभागी निर्वाचन की ओर अग्रसर। ये एक मोटो या एक एक ध्येय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और ज़िला प्रशासन ने भी बनाया है और इसको पूरा करने के लिए ज़िला प्रशासन कटिबद्ध है। इस बार जो भी हमारे इलेक्शंस होंगे वोटिंग डे के ऊपर हमारे बूथ्स पर पैरामिलिट्री फोर्स की भी उपलब्धता रहेगी। वीडियोग्राफी के माध्यम से भी सुनिश्चित किया जाएगा कि फ्री एंड फेयर पोल हों। हमारे 50 परसेंट से अधिक बूथ्स पर वेबकास्टिंग की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी ताकि किसी भी कोने से हम ये देख सकें कि प्रत्येक पोलिंग बूथ पर शांतिपूर्वक चुनाव किए जा रहे हैं।
माइक्रो ऑब्जर्वर्स के माध्यम से निगरानी की जाएगी। स्टैटिक मजिस्ट्रेट्स इस प्रकार के बूथ्स पर लगाए जाएंगे जो क्रिटिकल हैं। तो हमारे डिस्ट्रिक्ट के जो सभी बूथ्स हैं, उन्हें क्रिटिकल बूथ्स के रूप में कुछ ऐसे बूथ्स आइडेंटिफाई किए गए हैं जहां पर हमें ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है। उन सभी बूथ्स का निरीक्षण हमारे और एसएसपी साहब के द्वारा भी किया जा रहा है। साथ ही साथ जो हमारे रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, यानी कि एसडीएम्स हैं, और उनके जो काउंटर पार्ट सर्कल ऑफिसर्स हैं, उनके द्वारा भी निरीक्षण किया जा रहा है। कुछ ऐसी बस्तियां जो कि सेंसिटिव हो सकती हैं, उन्हें जो सेंसिटिव हेमलेट्स हैं या वल्नरेबल हेमलेट्स हैं, उनका भी निरीक्षण हमारे द्वारा, एसएसपी साहब के द्वारा या सिमिलरली जो हमारे आरओ हैं, एसडीएम्स हैं या सीओज हैं, उनके द्वारा किया जा रहा है। लोगों से लगातार संपर्क किया जा रहा है और ये एक प्रचार प्रसार या ये एक संदेश दिया जा रहा है कि भयमुक्त और प्रलोभन के बिना सभी जाति, धर्म इत्यादि इन, इन इस प्रकार की किसी भी भावना से ऊपर उठकर लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए हम सभी लोग वोटिंग ज़रूर करें और अधिक से अधिक संख्या में करें। जो चुनाव की प्रक्रिया है वो एक लोकतंत्र की रीढ़ होती है, एक नींव होती है और यदि हम इस इस नींव को, इस इस चुनाव प्रक्रिया को हम एक ट्रांसपेरेंसी के साथ, सुगमता के साथ, सिक्योरिटी की भावना के साथ कराएंगे और एक अच्छे कैंडिडेट को चुनेंगे जिसे हम हम उपयुक्त समझते हैं, तो हम इस लोकतंत्र को मजबूत करेंगे। तो यही मैं आप लोगों से अपील भी करना चाहूँगा कि इस दौरान जो हमारे कैंडिडेट्स हैं उनका चयन अब सोच समझकर अच्छे से करें, खुले मन से करें, बिना किसी प्रलोभन के करें। और प्रशासन के द्वारा, पुलिस के द्वारा इस प्रकार की व्यवस्था की गई है कि एकदम भयमुक्त वातावरण में आप सभी लोग चुनाव की प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करें। हमारे डिस्ट्रिक्ट में विभिन्न विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज में ऑल वुमेन बूथ्स भी बनाए जाएंगे, जिन्हें हम पिंक बूथ्स कह सकते हैं। वहाँ पर सभी महिला पोलिंग कर्मी रहेंगी और एक अच्छी व्यवस्था हमारे जो मतदाता आते हैं उनके लिए की जा रही है। साथ ही साथ सभी विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज में मॉडल बूथ्स भी बनाए जाएंगे, जहां पर आप देखेंगे कि एक एक मॉडल सुगमता के संबंधित व्यवस्था डिस्ट्रिक्ट में मौजूद रहेगी और हमारे मतदाताओं को एक अच्छा और एक अच्छे वातावरण में मतदान करने का मौका मिलेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा पीडब्ल्यूडी वोटर्स, हमारे जो दिव्यांगजन हैं, जो हमारे बुजुर्ग वोटर्स हैं, 80 प्लस वोटर्स हैं, उनके लिए भी विशेष व्यवस्था की गई है और उनसे ये ऑप्शन ज़रूर लिया जाएगा कि आप वोटिंग वहाँ पर कर सकते हैं, बूथ पर आकर कर सकते हैं अथवा आपको घर पर वोटिंग करने के लिए कोई हेल्प चाहिए। इसके साथ ही साथ हमारे दिव्यांगजनों के लिए जो विशेष व्यवस्था है पोलिंग बूथ पर करवाने के लिए वोट्स, वो सभी उपलब्ध रहेंगी और हमारे सभी बूथ्स पर कोविड हेल्प डेस्क इत्यादि रहेगा, जिससे कि हम कोविड के प्रति जो हमारा अप्रोप्रिएट बिहेवियर है और कोविड संबंधी जो हेल्प है वो हमारी स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आप सभी लोगों को उपलब्ध कराई जा सके। तो आप सभी लोगों से यही एक बार पुनः अपील है कि आप अधिक से अधिक संख्या में आएँ, अपने मताधिकार का प्रयोग करें और बिना किसी प्रलोभन के, बिना किसी भय के एक सुरक्षित और एक स्वच्छ वातावरण में आइए अधिक से अधिक वोट कर इस लोकतंत्र को मजबूत बनाएं।